अच्छा के वीडियो चलाना है जरा आप चलाएंगे कि इसको है आप ले ले उपर आप गाम तो बगैरत इंसान है यार अरे सुने तो सही बगैरत को किया था मैंने उपर किया है इस आप चलाएं जीदे रोपना रोप लीजिएगा जी ये सवाल है देश्यत गर्दी आईएस आईएस और इसके सर्म की जो हमारे हैं टेम्ट सो हो रहे हैं तो ये पूछना चाहरे हैं कि क्या ये जो देश्यत गर्दी है इसका सबब क्या है और इससे हम कैसे नजात हासल कर सकते हैं यह जो दैश्टगर्दी इस वक मुसलमानों की तरफ से हो रही है, इसका सबब वो मजभी फिकर और रिलीजियस थाउट है, जो मुसलमानों के मदरसों में पढ़ाया जा रहा है, जो उनकी सियासी तहरीकों में सिखाया जा रहा है, इसका बाइस यह है, और इसमें चार चीज अभी तक तो सच बोली जा रहा है यह कैसे हो गया अभी तक परदाल दिया था उसके अब यह चाला की करने बिना इनका काम थोड़ी ना चलता है यह मदरिसे को कहेगा मदरिसे गलत हैं लेकिन बारहल अभी तक तो सच बोली जा रहा है आगे जलते हैं पहली चीज़ यह है कि दुनिया में अगर कहीं शिर्क होगा या किसी जगा कुफर होगा या इर्तदाद होगा एपास्टसी यानि कोई शक्स इसलाम छोड़ देगा तो उसकी सजा मौत है और यह सजा हमें नाफिस करने का हथ है पहली बाद दूसरी बाद यह सची बोल जा र गायर मसलिम सिर्फ मेहकूम होने के लिए प्यादा किये गए मुसल्मानों के सिवा किसी को दुनिया पर हकूमत का रहा है जब हमारे उख्यार बगारे सची बोली आ रहा है हम उसको उनट देगे तीसरी चीज जो हर जगा सिखाई जाती है वो यह है कि दुनिया में मुसल्बानों की एक ही हकूमत होनी चाहिए जिसको खिलाफत कहते है बैट चोट शाहिल सब की सच बोले जा रहे हैं यहां जा रहे हैं अब इसको रिजेक्ट करेगा मैं यह सोचना जा रहा हूं इन चारों चीजों को यह इसलामी के लिए किसे करें कि यह जूटा ने को दो चीज़े होती है एक जिजोती के देना जूट है और एक जिजोती उसे साबत करना के जूट है आईए देखें यह अलग अलग हकूमत है इनका कोई जवाज नहीं है और चौती बात यह कि जदीद नेशन स्टेट यह जो कौमी रियास्त है यह एक कुफर है जिसकी इसलाम में कोई मुलक और बॉर्डर्स की बात कर रहा है कि इसलाम में मुलक और बॉर्डर्स की कोई वो नहीं है वैल्यू नहीं है चार बाते हमारे मजभी फिकर की बन्याद है मुझे यह बताईए कि अगर यह आपको सिखा दी जाए तो आप क्या करेंगे इस वजह से मैं मसलसल अपनी हक यह नहीं पेश करेंगे यह लोग पैदा होते रहेंगे एक बारे मगर घ्ल वह सई नहीं है क्या तो तो नहीं सेंचरी में आके और तेरे पास जिवराईल नहीं आया वह है क्या वह तो बता तुने का से लिए अरे बाबा अगे सारी चीजों को यह भाई इसका नेरेटीव तो यही है ना कि इंट्रेस्ट भी हलाल है और अगे स्कार से डिखाई हूं हमारे अगयार घृद्दध का बुढ़ा गया कि सटिया आ गया और कई बात नहीं हो बुरावं में बन्दा सटिया जाता है कि सटिया गया बात ज़ये i typically चोदा साल से जो सफ़ाया जा रहा बताया जा रहा पढमा जा रहा और स्था साल जो उलमा इदियन हैS वह सारे כछ सारे गलत है एक कल्ला ही सही बैदा हो गया पहनी आख यानि चोदास साल से इसलाम किसने सजी दिकानी कल्ला ही सही सहबत हो गया और बता है उसने रेफरेंश में दिया नहीं इस चीज़ का अच्छे इसमें भी एक बात देखुए अडम साथ के मुसलमान होते हुए इसको पाकिस्तान छोड़के वागना पड़ा अगर यह पाकिस्तान में होता तो इसका गेम बारी तो कपका कर दी होते गेम बजा दालते इसका वहां जाके अपना अलग इसलाम लोगों को बता रहा ह पाकिस्तान में रहते हुए क्यों नहीं किया भाई तुमने इसको पता है इसलाम करता क्या इसलाम क्या करता है पता न्या कुरान ही पैदा कर सकता है यह अधरवाइस गाम की को ले ओ मैंसामने सबाइर होने कि और कुछ नहीं करेगा बिलकुल यार उबेदू यार अपने मां के मरने के अपने बाप के मरने के चांसर बाद पैदा हुआ था रामदी का यह आर्टिकल में ने यूज किया था बाइदबर वान अफ दर एफ जी हां इस सभी बात है